दोस्तों YouTube videos का thumbnail बनाने में मुसीबत तो तब आता है जब आपको अपने thumbnail में इस प्रकार का इफेक्ट डालना हो, या फिर इस प्रकार का इफेक्ट डालना हो, या फिर इस प्रकार का पीएनजी लगाना हो, या फिर कोई सा भी फोटोस आपको अपने thumbnail में लगाना है जो कि कॉपीराइट फ्री हो, तो उसको कहां से डाउनलोड करके लगाएं अपने thumbnail में। प्रॉब्लम तब खड़ी होता है अगर आपको कोई भी इफेक्ट, जैसे कि दोस्तों अगर आप अभी मनोज भाई का चैनल निकालेंगे तो आपको बहुत सारे इफेक्ट के साथ उसका thumbnail क्रिएट होता है। टेक्निकल योगी सर का thumbnail निकालेंगे तो वहां पर आपको बहुत सारे अलग अलग तरीके के पीएनजी यूज किया जाता है, बहुत सारे इफेक्ट लगाते हैं अपने thumbnail में, जिसके कारण उसका thumbnail बेहतरीन दिखता है। अगर आप मेरा भी thumbnail निकालेंगे तो मैं भी बहुत सारे इफेक्ट को यूज करता हूं अपने thumbnail में। तो इस प्रकार का इफेक्ट आखिर कैसे क्रिएट करें, अपने thumbnail बनाने का टाइम इस प्रकार का इफेक्ट कैसे डाल सकते हैं, तो आज की इस वीडियो में इस प्रकार का इफेक्ट भी क्रिएट करके आपको बताऊंगा जो कि कैसे इफेक्ट क्रिएट कर सकते हैं। बाकी दोस्तों आपको इस वीडियो में बताऊंगा प्रॉपर तरीके से जो कि आप अपने YouTube videos का thumbnail कैसे बना सकते हो। और आपको अगर कोई भी फोटोज का जरूरत है, जैसे कि अपने thumbnail में कुछ भी दिखाना है, मोबाइल दिखाना है या फिर पंखा दिखाना है, कोई भी चीज, तो उस इमेज को कहां से डाउनलोड करेंगे जो कि अपने thumbnail में यूज करने के लिए, कॉपीराइट फ्री इमेज कहां से लाएंगे, और चुटकी में एक सेकंड में आप डाउनलोड कर सकते हो कोई भी इमेज का आपको जरूरत है तो, और अपने मोबाइल से आप thumbnail क्रिएट कर सकते हो। और दोस्तों कौन से ऐप का यूज करना है जो कि thumbnail बनाने में सबसे बड़ी बात यह भी होता है। तो दोस्तों अगर आप अपने वीडियोस का thumbnail बनाना चाहते हो तो चलिए मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं जो कि YouTube videos का thumbnail कैसे बनाया जाता है। तो दोस्तों चलिए करते हैं वीडियो स्टार्ट। अगर इससे पहले चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर देना। अब दोस्तों देखिए मैं आपको लाइव अपने मोबाइल स्क्रीन में यहां पर दिखाऊंगा जो कि आखिर YouTube videos का thumbnail कैसे बनाया जाता है। यहां पर देखिए आपको दोस्तों पहले बताता हूं, आप अगर अपने YouTube videos का thumbnail बनाना चाहते हो सबसे पहले आपको बताता हूं आपको जो एप्लीकेशन यूज करना है वो एप्लीकेशन है जो कि pixellab। यहां पर देखते हैं pixellab एप्लीकेशन इस प्रकार से होता है, ठीक है। तो इसी एप्लीकेशन से आपको अपना thumbnail बनाना है और इस एप्लीकेशन से मैं भी अपना thumbnail क्रिएट करता हूं। अब आपको कैसे thumbnail बनाना है यहां पर देखिए आपको डायरेक्टली दिखाता हूं। तो यहां पे pixellab एप्लीकेशन को जैसे ओपन करेंगे, इसको प्ले स्टोर से आप डाउनलोड कर सकते हो, और उसके बाद जैसे ओपन करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार का ऑप्शन दिखेगा, देखते हैं इस प्रकार से आपको दिख जाएगा। लेकिन दोस्तों बहुत सारे लोग यहां पर एक गलती करते हैं। गलती क्या करता है पता है, जो आपका ये साइज है ये youtube thumbnail का साइज नहीं है, तो आपको पहले youtube thumbnail का साइज सेट करना होगा। वो साइज कहां से सेट होगा, वो साइज सेट करने के लिए आपको इस पर क्लिक करना है। तो इस पर जैसे मैं क्लिक करता हूं, यहां पर देखिए आपको एक चीज मिलता है, यहां पर देख सकते हैं, यहां पर देखिए आपको मिलता है इमेज साइज। तो इस पर अगर आप जैसे क्लिक करेंगे तो आपको यहां पर मिलता है जो एरो ये वाली, तो इस एरो पर आपको क्लिक करके आपको मिलता है youtube thumbnail, देख सकते हैं youtube thumbnail. तो youtube thumbnail वाला ऑप्शन को आपको पहले सेलेक्ट करना है, तो मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूं। अब दोस्तों यहां पर जैसे ओके करेंगे तो ये जो साइज है youtube thumbnail का साइज हो गया। लेकिन दोस्तों ये साइज हो गया, अब इसमें मुझे बहुत सारा इफेक्ट डालना है, बहुत सारे टेक्स्ट डालना है, बहुत सारे फोटोज डालना है, उसके बाद मेरा thumbnail क्रिएट होगा। तो वो चीज कैसे करेंगे, आज की इस वीडियो में आपको वही बताने वाला हूं कि आखिर thumbnail को कैसे बनाया जाता है। तो देखिए ये हो गया आपका एकदम सिंपल मतलब साइज सेट करने का।
अब दोस्तों पहले आपको यहाँ पर एक टेक्स्ट दिखता है, इस टेक्स्ट को आपको पहले डिलीट कर देना है। इसको डिलीट क्यों करना है वो भी आपको बताऊंगा। सबसे पहले सबसे बड़ी बात होता है आपका thumbnail का बैकग्राउंड। अगर आपका thumbnail का बैकग्राउंड सही होता है तो आपका thumbnail बहुत बेहतरीन दिखता है। जैसे कि कभी-कभी आप देखते होंगे मनोज भाई अपने thumbnail में अलग-अलग तरह के बैकग्राउंड यूज करता है, तो आपको भी अलग-अलग तरह के आपको अपने thumbnail में बैकग्राउंड यूज करना है। लेकिन अलग-अलग तरह के बैकग्राउंड हम बना कैसे सकते हैं, कैसे क्रिएट कर सकते हैं, तो चलिए यहां पर देखिए, आपको दोस्तों कोई भी बैकग्राउंड अगर बनाना है तो बैकग्राउंड बनाने के लिए आपको यहां पर इस पर क्लिक करना है। ये जो ऑप्शन आपको मिल रहा है इस पर जैसे क्लिक करेंगे, चलिए मैं इस पर क्लिक करता हूं, तो यहां पर देखिए आपको मिलता है एक ऑप्शन कलर पर, देख सकते हैं यहां पर कलर पर, तो कलर पर आपको पहले क्लिक करना है। इस कलर वाले ऑप्शन पर जैसे क्लिक करेंगे तो यहां पर देखिए आपको यहां पर बैकग्राउंड बनाने का दो ऑप्शन मिलता है। पहला ऑप्शन मिलता है यहां पर देख सकते हैं कलर, ये हो गया कलर। और सेकंड ऑप्शन जो मिलता है यहां पर देख सकते हैं ग्रेडियंट, नीचे जो आपको नीचे जो दिखाई दे रहा है यहां पर नीचे, ये हो गया ग्रेडियंट। तो दोस्तों यहां पर देखिए दोनों तरीका बताऊंगा जो कि कैसे अपना जो कि बैकग्राउंड बना सकते हो। अगर आप कलर पर क्लिक करेंगे तो यहां से सिंपल एक कलर अपने बैकग्राउंड में रख सकते हो। दोस्तों यूट्यूब पर बहुत सारे तरह के thumbnail बनाया जाता है, कोई thumbnail में एक तरह का बैकग्राउंड होता है जो कि मैं यूज करता हूं ये सब, और बहुत सारे ऐसे thumbnail होते हैं जिसमें दो कलर को यूज किया जाता है, जैसे कि ये वाले thumbnail देख सकते हैं यहाँ पर दो कलर का कॉम्बिनेशन किया गया है। तो इस प्रकार का बैकग्राउंड कैसे बनाया जाता है वो भी आपको बताऊंगा। तो पहले दोस्तों अगर आप चाहते हो अपना thumbnail का बैकग्राउंड एक कलर में रखना चाहते हो तो यहां से देखते हैं आपको बहुत सारे कलर दिखाई देता है। अगर ये भी अगर आपको पसंद नहीं आ रहा है तो यहां पर देखिए एक आपको मिलता है यहां पर प्लस का आइकन, तो इस प्लस आइकन पर आपको सिंपली क्लिक कर देना। अब इस पर जैसे क्लिक करेंगे तो यहां से आप जो भी कलर बनाना चाहते हैं उसको यहां से सेलेक्ट कर सकते हैं। देखते हैं मैं आपको दिखा देता हूं, इस प्रकार से मैंने इसको सेलेक्ट कर लिया। अब यहां पर जैसे मैं थोड़ा इधर कर लेता हूं और थोड़ा इधर कर लेता हूं, देखते मेरा ये कलर रेडी हो चुका है। अब यहां पर जैसे ओके करेंगे तो आपका ये कलर बन गया है, बैकग्राउंड आपका ये बन गया है। तो इस प्रकार से आप बैकग्राउंड बना सकते हो, कोई भी अगर आपको कलर चाहिए तो वो बना सकते हो। बाकी दोस्तों अगर आप चाहते हो ग्रेडियंट कलर बनाना चाहते हो, जैसे कि इस प्रकार का thumbnail अगर बनाना चाहते हो तो इसमें दो कलर का कॉम्बिनेशन किया जाता है। तो इस प्रकार का बैकग्राउंड आप कैसे क्रिएट कर सकते हो, इस प्रकार का बैकग्राउंड क्रिएट करने के लिए आपको दोस्तों यहां पर क्लिक करना होगा ग्रेडियंट वाला ऑप्शन पर, इस पर, ठीक है। तो मैं ग्रेडियंट पर क्लिक करता हूं तो यहां पर देखिए मैं कुछ कलर यहां पर बनाया हूं, देखते हैं इस प्रकार से व्हाइट और थोड़ा सा व्हाइट है और थोड़ा सा यहाँ पे ब्लू का टाइप का, ठीक है। लेकिन अगर आप अपने हिसाब से बनाना चाहते हैं, दो कलर का कॉम्बिनेशन करना चाहते हैं तो कैसे बना सकते हो, तो उसके लिए दोस्तों आपको यहां पर देखिए जो प्लस आइकन मिलता है, इस प्लस आइकन पर आपको डायरेक्टली क्लिक करना है। अब इस पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपको बहुत सारे यहाँ पे इफेक्ट मिलता है। यहाँ पर देख सकते हैं, अगर आपको टॉप में दिखाऊं, यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर जितने मिलता है, अगर जिस पर आप क्लिक करेंगे, इस पर अगर आप क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से इफेक्ट बना सकते हैं, इस पर इस प्रकार से, इस प्रकार से, इस प्रकार से, मतलब ट्राई करके देख सकते हो, अलग अलग तरीके का आपको इफेक्ट देखने को मिल जाता है, ठीक है। अब दोस्तों देखिए मैं यहाँ पे मान लीजिए एक इफेक्ट ले लेता हूं, यही वाला, ठीक है, इस इफेक्ट को ले लिया हूं। लेकिन यहां पर भी अलग अलग तरीके का कलर ऐड कर सकते हो। कैसे ऐड कर सकते हो, यहां पर देखिए आपको नीचे यहां पर अगर गौर से देखेंगे तो आपको यहां पर एक एरो दिख रहा है, यहां पर एक एरो दिख रहा है। तो यहां पर जो इस साइड का जो एरो दिख रहा है ये नीचे वाला कलर है, और इस साइड जो आपको एरो दिख रहा है ये ऊपर वाला कलर है। तो आपको कौन सा कलर किस साइड रखना है वो यहीं से आपको सेलेक्ट करना होगा। तो यहां पर दोस्तों मैं पहले इधर वाला पर क्लिक कर लेता हूं इस पर, ठीक है। तो इस पर जैसे क्लिक करेंगे उसके बाद इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहां पर एक ऑप्शन मिलता है कलर का।
तो इस पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए आपको कलर सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ जाता है। तो यहाँ पर जो भी कलर आप रखना चाहते हैं, जैसे कि मैं आपको दिखाया तो मैं एक साइड रख लेता हूँ, चलिए ये वाली कलर देख सकते हैं आपके सामने रखता हूँ मैं, ठीक है। तो मैं एक साइड रख देता हूँ ये वाली, तो मैंने इस प्रकार से रख दिया हूँ। अब देखिए मुझे नीचे वाला भी कलर सेलेक्ट करना है, जो कि नीचे वाला ये वाली ये वाली कलर मुझे चेंज करना है। तो कैसे चेंज करना है आपको, इसके लिए आपको इधर लग यहाँ पर क्लिक करना है, यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ, इस पर क्लिक करने के बाद फिर से आपको कलर ऑप्शन पर क्लिक करना है। बाकी दोस्तों यहाँ पर देखिए आपको उसका भी कलर चेंज करना है, तो कैसे रखना है, मैं यहाँ पर थोड़ा सा रख लेता हूँ डार्क, यहाँ पर देखते हैं इस प्रकार से, चलिए मैंने इस प्रकार से रख लिया, थोड़ा सा डार्क में रख लिया, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये मेरा बन गया है कलर कॉम्बिनेशन, मैंने यहाँ पर कर लिया हूँ, देखते हैं इस प्रकार से मेरा कुछ यहाँ पर बैकग्राउंड बन गया है, ठीक है। ये हो गया मेरा बैकग्राउंड। लेकिन इसको देखिए आप चाहे तो यहाँ से अपना चेंज करके देख सकते हैं, अलग अलग तरीके से इस प्रकार से क्रिएट कर सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो इस प्रकार से मेरा मान लीजिए इसको मैंने बना लिया, तो ये मेरा हो गया बैकग्राउंड। अब यहाँ पर दोस्तों जैसे आप ओके करेंगे तो ये आपका बैकग्राउंड रेडी हो गया, ठीक है, बैकग्राउंड आपका बन गया। लेकिन दोस्तों यहाँ पर मुझे मान लीजिए कोई पीएनजी डालना है, जैसे कि आप बहुत सारे वीडियोस में इस प्रकार का इफेक्ट देखते हैं, तो इस प्रकार का इफेक्ट डालना है, कैसे डालेंगे इस प्रकार का इफेक्ट, तो इस प्रकार का इफेक्ट आपको पहले क्रिएट करना होगा। तो कैसे क्रिएट करना होगा, अब ये जो आप बैकग्राउंड बनाए हो तो ये बैकग्राउंड आपका हमेशा के लिए बन गया है। वो बैकग्राउंड आपको कहां से देखते हैं, यहाँ पर जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कलर ऑप्शन पर जाएंगे तो यहाँ पर कलर में ऊपर एक कलर मिलेगा, नीचे ग्रेडियंट में आपको वो जो बैकग्राउंड बनाए ये वाला यहाँ पर आपको दिखाई देगा। यहाँ से आप कभी भी इसको सेलेक्ट कर सकते हो, आपका बैकग्राउंड सेट हो जाएगा। लेकिन दोस्तों इस प्रकार का जो आपको पीएनजी बताया उस प्रकार का पीएनजी कैसे बनाए, इफेक्ट कैसे बनाए, तो चलिए पहले आपको वो बताता हूं। तो इस प्रकार का इफेक्ट बनाने के लिए दोस्तों आपको यहां पर देखिए एक ऑप्शन मिलता है, यहां पर देखते हैं ट्रांसपेरेंट का, ट्रांसपेरेंट का जो मिलता है इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। अब ट्रांसपेरेंट पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपको उसके बाद आपको जाना है यहां पर देखते हैं ये जो ऑप्शन आपको दिख रहा है इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। चलिए मैं इस पर क्लिक कर लेता हूं। अब यहां पर देखिए एक ऑप्शन आपको मिलता है ड्रॉ का, ड्रॉ वाला जो ऑप्शन मिल रहा है इस ड्रॉ वाला ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। बाकी दोस्तों आपको यहां पर देखते हैं आपको पहले कलर सेलेक्ट करना है, जो कि कौन सा कलर, तो आपको यहाँ पे बेसिकली व्हाइट ही रखना है, हमेशा आपको व्हाइट का यूज करना है। तो मैं व्हाइट यूज कर लेता हूँ, व्हाइट पर एक बार टिकअप करके। बाकी दोस्तों आपको पेन साइज मिलता है, इसको सेलेक्ट कर सकते हो अपने हिसाब से, मैं छोटा सा कर लेता हूँ, टेन कर लिया हूँ, ठीक है। बाकी यहाँ पर आपको एक चीज करना है जो आपको मिल रहा है, यहाँ पर देखते हैं आपको जो मिल रहा है फिल इन साइड, तो इसको आपको सिंपली एनेबल कर देना है। इसको जैसे एनेबल करते हैं तो आपको चलिए मैं दिखाता हूं यहां पर उस प्रकार का पीएनजी कैसे बना सकते हैं, जो इफेक्ट बनता है वो इफेक्ट कैसे बना सकते हो। तो यहां पर देखिए आपको जैसा भी इफेक्ट बनाना है, मान लीजिए आप मनोज भाई का कोई इफेक्ट बनाना चाहते हो, तो यहां पर दोस्तों आपको ड्राइंग करना है। ड्राइंग कैसे करना है, यहां पर देखिए मैं इस प्रकार से अपना फिंगर इस प्रकार से हिलाता हूं, इस प्रकार से, और बाकी इस प्रकार से आपको करके यहाँ पर इस प्रकार से कर देना है, देख सकते हैं। तो ये मेरा कुछ इफेक्ट एक रेडी हो गया, एक इफेक्ट यहाँ पर बन गया। अब इस इफेक्ट को मुझे यूज करना है तो यहाँ पर मैं ओके कर देता हूँ। तो इफेक्ट मेरा देखते हैं ये बन चुका है। बाकी इस इफेक्ट को आपको एक बार सेव करना है, चलिए मैं सेव कर लेता हूँ इस प्रकार से। यहाँ से अल्ट्रा में आपको सेव करना है हमेशा, ठीक है। तो मैं इसको पहले सेव कर लेता हूँ। तो सेव करने के बाद दोस्तों ये इफेक्ट आपका बन गया है, आपका गैलरी में सेव हो गया। वो इफेक्ट आपको दिखाऊंगा अभी यहाँ पर। तो आपको क्या करना है, सिंपली इसको आपको अब यहाँ पर रिमूव कर देना है। इसको इस प्रकार से रिमूव कर दिया हूँ। मैं आ चुका हूँ फिर से इस वाले ऑप्शन पर। यहाँ पर कलर जो बैकग्राउंड मैंने आपको बताया था उसको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ।
सेलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पर मैं क्या करूंगा, यहाँ पर आपको क्लिक करना है इस पर, ठीक है, इस पर क्लिक करना है। तो इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर क्लिक करना है इंपोर्ट पर। तो इंपोर्ट पर मैं क्लिक करता हूँ। बाकी दोस्तों यहाँ पर देखिए, अगर आपको दिखाऊं तो वो इफेक्ट यहाँ पर आ चुका है। इस इफेक्ट को मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। इफेक्ट को इस प्रकार से आप क्रॉप भी कर सकते हो, इसको सेलेक्ट कर सकते हो। इस प्रकार से मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है, देख सकते हो यहाँ पर आ चुका है। अब इसको आपको इस प्रकार से बड़ा कर देना है, इस प्रकार से। चलिए मैं इसको बड़ा कर लेता हूँ। तो देखते हैं मेरा इफेक्ट यहाँ पर बड़ा हो चुका है। बाकी दोस्तों देखते हैं यहाँ पर इफेक्ट ये आ चुका है मेरा, ठीक है। इफेक्ट आने के बाद दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, इस इफेक्ट को आपको लॉक करना है। यहाँ पर ये लॉक कहाँ से किया जाता है, इस पर क्लिक करेंगे इस पर, तो यहाँ से देखिए मैं आपको लॉक करना सिखा देता हूँ। तो यहाँ पर करने के बाद यहाँ पर एक ताला का जो आपको आइकन दिख रहा है इस पर क्लिक कर देना है, तो आपका इफेक्ट जो होता है वो लॉक हो जाएगा। तो इफेक्ट को पहले लॉक कर देना है। लॉक करने से क्या होगा, इधर उधर घिसकेगा नहीं। जो अभी घिसक रहा है ना, तो इसको जैसे भी यहाँ पर इस प्रकार से लॉक करेंगे तो ये इधर उधर घिसकेगा नहीं अभी इस प्रकार से, ठीक है। तो उसके बाद दोस्तों अब अगर चाहते हो अपना जो और एक प्रकार का पीएनजी देना चाहते हो, चलिए मैं उस पीएनजी को आपको देकर दिखा देता हूं। तो उस पीएनजी को देने के लिए आपको सिंपली यहाँ पर मिलता है एक ऑप्शन सेव का, तो सेव पर आपको क्लिक कर देना है। चलिए मैं सेव पर क्लिक कर देता हूं। बाकी दोस्तों यहाँ से आपको अलग अलग तरीके का सेव मिलता है, देखते हैं यहाँ पर अलग अलग तरीके का। चलिए मैं एक सेव आपको यूज कर लेता हूं ऊपर वाला ही, ठीक है। और यहाँ से एक इफेक्ट क्रिएट कर सकते हो इस प्रकार से, देख सकते हो इस प्रकार से यहाँ से क्रिएट कर सकते हो, इस प्रकार से आप बना सकते हो कोई भी इफेक्ट को। तो इसी को मैं क्रिएट कर लेता हूँ, इस प्रकार से थोड़ा सा रख लेता हूँ। यहाँ पर देखिए मैं इस प्रकार से रख लिया हूँ। अब इसको थोड़ा सा एडजस्ट कर लेता हूँ। अब इस इफेक्ट जो बनाए हो ये वाली शेप, तो इसमें भी अगर आप कलर थोड़ा सा ग्रेडियंट बनाना चाहते हो तो यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन आपको मिलता है कलर का। तो सेम आपको जाना है इस प्रकार से यहाँ से कलर क्रिएट कर सकते हो उसी प्रकार से। चलिए मैं कलर आपको क्रिएट करके दिखाता हूँ। तो एक साइड में क्या करता हूँ, यहाँ पर मैं कलर बना लेता हूँ, एक साइड व्हाइट लग लेता हूँ, यहाँ पर व्हाइट, चलिए मैं व्हाइट रख लेता हूँ। एक साइड में व्हाइट रख लिया हूँ और एक साइड का कलर मैं रख लेता हूँ यहाँ पर थोड़ा सा ग्रीन टाइप का। यहाँ पर चलिए दिखाता हूँ आपको, इस प्रकार से थोड़ा सा रख लेता हूँ ग्रीन टाइप का, ठीक है। बाकी इसको थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट में रख लेते हैं इस प्रकार से। तो ये हो गया। तो कुछ इस प्रकार से मैं इफेक्ट क्रिएट कर लिया हूँ, इसको ओके कर देता हूँ। तो देखते हैं कुछ इस प्रकार का मेरा यहाँ पर बन चुका है। लेकिन दोस्तों प्रॉब्लम क्या हुआ, यहाँ पर ये वाली शो कर रहा है जो कि खराब दिख रहा है। तो इसके लिए क्या कर सकते हो आप, यहाँ पर इस लेयर वाले ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हो, इसको लेयर बोला जाता है। तो लेयर वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आप इसको पकड़ करके नीचे कर सकते हो। नीचे कर दिया हूं, मेरा पहले वाला इफेक्ट के अंदर चल गया वो वाला, देख सकते हो इस प्रकार से हो चुका है। बाकी दोस्तों अगर आप चाहते हो अपने इफेक्ट का कलर चेंज करना चाहते हो तो इजीली तरीके से कर सकते हो। जैसे कि मैं आपको इसका कलर चेंज करके दिखाता हूं इसका, ठीक है। तो इस पर मैं एक बार प्रेस करता हूं। बाकी दोस्तों यहाँ पर देखिए कलर का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पर एनेबल करेंगे तो कोई भी कलर इस प्रकार से आप रख सकते हो। देख सकते हो मैं अलग अलग आपको कलर सेलेक्ट करके दिखा देता हूँ अपने हिसाब से, इस इन सब का कलर यहाँ से चेंज कर सकते हो। देख सकते हो यहाँ पर इस प्रकार से कोई भी कलर बना सकते हो। तो चलिए मैं इसको व्हाइट ही रखता हूँ यहाँ पर, ठीक है। तो कुछ इस प्रकार का इफेक्ट बन चुका है, इसको लॉक कर देना आपको, इन दोनों को लॉक मैंने कर दिया। तो यहां तक आपका काम हो गया। लेकिन दोस्तों अब मुझे यहां पर क्या चाहिए, YouTube का एक लोगो चाहिए, YouTube का एक पीएनजी लोगो चाहिए जो कि मुझे अपने thumbnail में यूज करना है। वो लोगो मुझे कहां से मिलेगा, तो वो लोगो आपको फाइंड करने के लिए आपको यहां पर देखिए, आपको अपने मोबाइल में एक एप्लीकेशन यूज करना है जो कि मैं यूज करता हूं down image downloader, image downloader, ठीक है। इस पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से आपको इंटरफेस खुलेगा। यहां पर आपको सिंपली सर्च करना है जो भी आपको फोटोज चाहिए। यहां पर मैं सर्च करता हूं यूट्यूब, देखते हैं इस प्रकार से मैं लिखता हूं यूट्यूब पीएनजी, पीएनजी। तो मैंने यूट्यूब पीएनजी जैसे लिखकर यहाँ पर सर्च किया तो यहाँ पर बहुत सारे पीएनजी आपको दिखाई दे रहा है। तो एक पीएनजी में चलिए डाउनलोड कर लेता हूँ इस प्रकार से इसको, तो मेरा डाउनलोड हो चुका है। बाकी दोस्तों उस पीएनजी यहाँ पर देखिए यहाँ से ऐड कर सकते हो इजीली तरीके से। मैं इंपोर्ट पर क्लिक करता हूँ, अब यहाँ पर देखिए वो पीएनजी मेरा आ चुका है। लेकिन अगर आप चाहते हो इस पीएनजी को थोड़ा सा और बेहतरीन बनाना चाहते हो तो बेहतरीन कैसे बना सकते हो, इस पीएनजी जो आपको दिखाई दे रहा है इसको और बेहतरीन बनाना चाहते हो तो इसके लिए देखिए दोस्तों आपको क्या करना है, सिंपली इस प्रकार से ऐड करने के बाद यहां पर एक ऑप्शन आपको दिखाता हूं। यहां पर जैसे स्क्रॉल करेंगे, यहां पर एक ऑप्शन आपको दिखता है इनर साइडो। इनर साइडो पर आपको सिंपली क्लिक करना है। इस पर मैं क्लिक करता हूं, यहां पर इसको एनेबल करके अपने हिसाब से यहां से एडजस्ट कर सकते हो। देखते हैं इस प्रकार से एडजस्ट भी कर सकते हो, इस प्रकार से आपको जिधर करना है, ठीक है ना। तो अपने हिसाब से आपको ये कर लेना है, मैं आपको कर लेता हूं। चलिए तो यहाँ पर आपको जितने भी ऑप्शन मिलता है इस प्रकार से सेलेक्ट कर सकते हैं। बाकी दोस्तों आपको यहाँ पर और भी एक ऑप्शन मिलता है इम्बॉस का, इसका भी यूज कर सकते हैं अपने thumbnail में, जो कि इस प्रकार से अपने बना सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया आपका, मतलब यहाँ पर लोगो क्रिएट हो गया। अब इस लोगो को आपको इस प्रकार से अपने एडजस्ट कर लेना है जहां पर भी आपको रखना है, ठीक है। तो मैंने इस प्रकार से यहाँ पर इस लोगो को एडजस्ट कर लिया हूँ। इस प्रकार से देखते हैं, इस प्रकार से मैं एडजस्ट कर लेता हूँ, थोड़ा सा टेढ़ा रोटेट कर लेता हूँ यहाँ से, ठीक है। रोटेट में इस प्रकार से, और देख सकते हैं ये मेरा लोगो यहाँ पर अटैच हो गया है। लेकिन दोस्तों मुझे यहाँ पर चाहिए अपना भी फोटोज, अपना भी फोटोज जो कि उसको पीएनजी में चाहिए, जो कि अपने यहाँ पर इस प्रकार से यहाँ पर यूज करने के लिए। तो वो फोटोज हम कैसे बनाएंगे पीएनजी, तो वो फोटोज आपको पीएनजी बनाने के लिए आपको क्या करना है, आपको डायरेक्टली जाना है। यहाँ पर मैं आपको चलिए दिखाता हूँ। यहाँ पर आपको जाना है अपने मोबाइल के यहाँ पे क्रोम ब्राउजर निकालना है। मैं क्रोम ब्राउजर निकाल लेता हूँ, यहाँ से चुटकियों में पीएनजी क्रिएट कर सकते हो। बाकी दोस्तों आपको यहाँ पर सर्च करना है बीजी, इस प्रकार से मैं बीजी सर्च कर लेता हूँ। अब दोस्तों बीजी सर्च करने के बाद आपको ऊपर वाला साइड पर ही डायरेक्टली आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर दोस्तों आपको अपलोड इमेज का जो ऑप्शन मिल रहा है इस पर जैसे क्लिक करेंगे तो अपना फोटो आपको ऐड करना है जिसको पीएनजी क्रिएट करना चाहते हो। चलिए मैं ऐड कर लेता हूँ। तो मैं दोस्तों यहाँ पर चलिए ऐड कर लेता हूँ, इस प्रकार से मैं इसी को ऐड कर लेता हूँ। यहाँ पर आपको अपलोड करने के बाद तुरंत वो इमेज आपका पीएनजी बन जाएगा। चलिए मैं आपको लाइव दिखाता हूँ यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों मेरा पीएनजी बन चुका है। अब यहाँ से आपको डाउनलोड कर लेना है। इसको डाउनलोड पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपका ये डाउनलोड हो जाएगा। देखते हैं मेरा डाउनलोड हो चुका है, ठीक है। अब दोस्तों आपको जाना अपना thumbnail वाला ऑप्शन पर। बाकी दोस्तों आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको इंपोर्ट पर क्लिक करके अपना उस पीएनजी को आपको यहाँ पर ले आना है। चलिए मैं ले आता हूँ, यहाँ पर एडजस्ट कर लेता हूँ, ठीक है। इसको क्रॉप करके यहाँ से यहाँ ले आता हूँ। देख सकते हैं मैंने ले आया हूँ। तो इस प्रकार से आपको यहाँ पे एडजस्ट कर लेना है। बाकी दोस्तों आपका फोटो और पीछे का बैकग्राउंड बिल्कुल सेम दिख रहा है, कोई अच्छा नहीं दिख रहा है। तो अच्छा लुक देने के लिए आपको अपना फोटोज पर क्लिक करना है। फोटोज पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखता है शैडो का, देख सकते हैं शैडो का। तो आपको इस शैडो वाला ऑप्शन पर क्लिक करना है, ठीक है। तो मैं इस पर क्लिक करके यहाँ पर इसको एनेबल करके और यहाँ पर थोड़ा सा बैकग्राउंड को थोड़ा सा चेंज करने की कोशिश करता हूँ ताकि अच्छा लुक दिखे, ठीक है। तो इसके लिए यहाँ पर मैं एक कलर चलिए ले लेता हूँ जो कि ग्रीन ही टाइप लूंगा, जो क्योंकि बैकग्राउंड मेरा ग्रीन टाइप का है, ठीक है ना। तो चलिए यहाँ पर थोड़ा सा ऐड कर लेते हैं। अब इसको अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेते हैं। यहाँ पर थोड़ा सा देख सकते हैं इस प्रकार से मैं थोड़ा सा एडजस्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ तक मेरा काम कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पर आपको अपना फोटोज को लॉक कर देना है यहाँ से, ठीक है। लॉक कर देना ताकि इधर उधर घिसके ना, ठीक है। अपने लोगों को अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेना। अब मैं आपको यहाँ पे चलिए दिखाता हूँ।
अब दोस्तों मुझे यहाँ पर टेक्स्ट लिखना है अपना thumbnail में। कौन सी टेक्स्ट लिखना है, जो भी मुझे अपने वीडियोस में बताएंगे उसका टेक्स्ट लिखना है, आखिर वीडियोस के अंदर मैं क्या बताया हूँ। तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ, चलिए यहाँ पर लिखता हूँ, चलिए यहाँ पर मैं लिखता हूँ यूट्यूब। यहाँ पर दोस्तों मैंने यूट्यूब लिख लिया हूँ तो इसको ओके कर देता हूँ। यूट्यूब लिखने के बाद इसको एडजस्ट कर लेता हूँ। चलिए यहाँ पर, ठीक है, एडजस्ट इसको कर लेते हैं इस प्रकार से। तो यहाँ पर देखते हैं अब दोस्तों ये क्या हो रहा है, यहाँ पर कुछ अच्छा नहीं दिख रहा है। तो अपने टेक्स्ट पर ही यहाँ पर आप कोई मतलब यहाँ पे चेंज कर सकते हो। क्या चेंज कर सकते हो आप यहाँ पर डायरेक्टली देखते हैं। अगर स्टाइल ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, अगर स्टाइल ऑप्शन पर, तो इस पर मैं क्लिक करता हूँ, यहाँ से अपना बोल्ड कर सकते हो। देखते हैं मैंने बोल्ड कर लिया हूँ। और चाहे तो आप अपना इस प्रकार से टेढ़ा कर सकते हो, इस प्रकार से अंडरलाइन दे सकते हो अपने हिसाब से, मतलब यहाँ पर एडजस्ट कर सकते हो। तो यहाँ पर थोड़ा सा टेढ़ा कर लेता हूँ ताकि अच्छा दिखे और अंडरलाइन को ऑफ कर देता हूँ। बाकी दोस्तों अगर अपना टेक्स्ट का फॉन्ट चेंज करना चाहते हैं तो आपको फॉन्ट का ऑप्शन भी मिल जाता है। यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ, इस फॉन्ट ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो बहुत सारे आपको फॉन्ट देखने को मिल जाता है। कोई सा भी सिलेक्ट कर सकते हैं, आपका यहाँ पर चेंज हो जाएगा। इस प्रकार से देखते हैं, इस प्रकार से चेंज हो जाएगा। तो इस प्रकार से फॉन्ट भी चेंज कर सकते हो। अब लेकिन दोस्तों यहाँ पर टेक्स्ट कुछ उतना अच्छा नहीं दिख रहा है, तो इसको अच्छा दिखाने के लिए आप चाहे तो इस पर क्लिक करके और यहाँ पर आप एक ऑप्शन आपको मिलता है। सबसे पहले देखिए टेक्स्ट में कुछ काम करना चाहते हो तो पहले आपको इस पर क्लिक कर लेना होगा, उसके बाद ही टेक्स्ट पर काम कर सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर टेक्स्ट तो लिख दिया हूँ लेकिन वो बेहतरीन नहीं दिख रहा है। तो इसको बेहतरीन दिखाने के लिए आपको क्या करना है, टेक्स्ट पर क्लिक करके आपको यहाँ पर इस पर क्लिक करके, बाकी दोस्तों यहाँ पर देखिए इस पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपको यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शन मिलता है, जैसे कि मिलता है स्ट्रोक, शैडो, यहाँ पर देखते हैं और भी चीज मिलता है, तो इसको आप सेलेक्ट कर सकते हो। मैं यहाँ पे स्ट्रोक पर क्लिक करता हूँ तो स्ट्रोक पर क्लिक करने के बाद इस प्रकार से एडजस्ट कर सकते हो, स्ट्रोक दे सकते हो अपने जो कि टेक्स्ट में। बाकी दोस्तों स्ट्रोक नहीं देना चाहते तो आप यहाँ पे शैडो का यूज कर सकते हैं। शैडो यूज करता हूँ, चलिए तो शैडो यूज करने के बाद देखिए काफी अच्छा यहाँ पर लुक आ गया मेरा इस टेक्स्ट का। तो इस प्रकार से शैडो भी लगा सकते हो, ठीक है। तो मैंने इस प्रकार से चलिए शैडो को लगा दिया हूँ। बाकी दोस्तों जो आपको मिलता है इनर शैडो, इस पर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से अपना यहाँ पर सेटिंग कर सकते हो। देखते हैं काफी अच्छा आपको इससे भी दिखेगा। चलिए मैं दिखा देता हूँ। तो इस प्रकार से अपने टेक्स्ट में आप शैडो वगैरह यूज कर सकते हैं ताकि अच्छा और दिखे, ठीक है। तो ये मेरा यहाँ तक काम हो गया, ठीक है ना, यहाँ तक ये मेरा काम हो गया। चलिए इसको मैं एडजस्ट कर लेता हूँ, अपने हिसाब से एडजस्ट आपको कर लेना है। बाकी दोस्तों अगर आप यहाँ पर चाहते हैं डबल लोगो लगाना तो सिंपली इस पर क्लिक करके अब यहाँ पर इस पर क्लिक करके कॉपी करेंगे तो आपका डबल लोगो यहाँ पर बन जाएगा। देखते हैं मेरा यहाँ पर डबल लोगो बन चुका है। इसको छोटा करके एक लगा सकते हो इस प्रकार से ताकि अच्छा दिखे। तो देखते हैं मैंने इस प्रकार से कुछ यहाँ पर क्रिएट कर लिया हूँ, यहाँ पर देख सकते हो। तो ये हो गया। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मैंने लिख लिया हूँ यूट्यूब। अब मुझे लिखना है youtube thumbnail kaise banaen, तो यहाँ पर मैं लिखूंगा चलिए thumbnail, इस प्रकार से सेम यहाँ पर लिख लेता हूँ thumbnail. तो मैंने thumbnail लिख लिया हूँ, इसको एडजस्ट कर लेता हूँ, इसको यहाँ पर मैं सेट कर लेता हूँ। चलिए यहाँ पर तो देखते हैं मैंने इसको यहाँ पर चलिए सेट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों ये भी कुछ उतना अच्छा नहीं दिख रहा है, तो इसको आप यहाँ पर कलर चेंज कर सकते हो। यहाँ पर कलर पर क्लिक करके यहाँ से अपना कलर को एडजस्ट कर सकते हो, जो भी कलर रखना चाहते हो यहाँ से सेट कर सकते हो। चलिए मैं कलर सेलेक्ट कर लेता हूँ यहाँ पर। तो मैंने दोस्तों यहाँ पर देखिए एक कलर सेलेक्ट कर दिया और कलर सेलेक्ट करने के बाद देखते कुछ इस प्रकार यहाँ पर दिख रहा है, ठीक है।
लेकिन दोस्तों देखिए और कुछ यहाँ पर बेहतरीन करना है मुझे, तो क्या करूंगा, यहाँ पर थोड़ा सा शैडो ऑन कर दूंगा। चलिए यहाँ पर शैडो को थोड़ा सा बढ़ा देते हैं इस प्रकार से, व्हाइट शैडो दे देता हूँ इसमें। तो देख सकते हैं काफी अच्छा लुक यहाँ पर आ चुका है। व्हाइट शैडो अगर मैं इसको यूज किया हूँ तो काफी अच्छा लुक आ चुका है। तो ये हो गया यहाँ तक youtube thumbnail। बाकी दोस्तों मुझे लिखना है कैसे बनाएं, चलिए इसी प्रकार से उसको भी लिख लेते हैं। तो इसके लिए दोस्तों मुझे और एक टेक्स्ट लिखने के लिए मुझे यहाँ पर जाना होगा ये वाली ऑप्शन पर। बाकी दोस्तों टेक्स्ट पर जाकर यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ कैसे बनाएं। चलिए लिख लेता हूँ यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ कैसे बनाएं बनाएं। चलिए इस प्रकार से मैंने लिख लिया हूँ। तो इसको भी चलिए ओके कर लेता हूँ। बाकी दोस्तों यहाँ पर ओके करने के बाद इसको भी एडजस्ट कर लेते हैं इस प्रकार से। चलिए तो यहाँ पर देखते हैं मैं, चलिए एडजस्ट इसको भी जल्दी से कर लेता हूँ। तो इसका भी दोस्तों मैं थोड़ा सा यहाँ पे शैडो बढ़ा दूंगा। चलिए यहाँ पर शैडो थोड़ा सा बढ़ा देते हैं इस प्रकार से। मैं शैडो पर जाता हूँ, यहाँ पर थोड़ा सा शैडो इंक्रीज कर देता हूँ और शैडो को यहाँ पर मैं थोड़ा सा इंक्रीज कर देता हूँ इस प्रकार से, देख सकते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं जो कि काफी अच्छा thumbnail मेरे यहाँ पर बन चुका है। अब दोस्तों इसको सेव करने के लिए आपको क्या करना है, डायरेक्टली आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाता है सेव का, देख सकते हैं सेव का। तो आपको इस सेव वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इस पर सेव करने के बाद आपको सेव एज इमेज पर जाने के बाद आपको कस्टम पर यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको अल्ट्रा में सेव करना है, जो अल्ट्रा मिलता है इस पर सेव करना है। चलिए मैं अल्ट्रा पर सेव करके यहाँ पर सेव टू गैलरी पर क्लिक कर देता हूँ। चलिए ये thumbnail मेरा सेव हो चुका है। तो दोस्तों देख सकते हैं गैलरी में सेव होने के बाद मैंने ओपन किया हूं तो काफी अच्छा इस प्रकार से आपको thumbnail दिखाई दे रहा है और इस प्रकार का thumbnail अपना मोबाइल से बना सकते हो। और यहाँ पर थोड़ा सा मेहनत करना होगा जो कि पीएनजी इफेक्ट बनाने के लिए, लेकिन काफी अच्छा thumbnail आप बना सकते हो अपने मोबाइल से। पर्सनली मैं अपने मोबाइल से बनाता हूँ, काफी अच्छा thumbnail दिखता है, तो इस प्रकार से आप thumbnail बना सकते हो। और दोस्तों इस प्रकार से thumbnail बना के अगर आपको thumbnail लगाना नहीं पता है कि कैसे वीडियोस में thumbnail लगाया जाता है, तो इस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं या फिर इंड स्क्रीन में आपको देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया है लाइक करना, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।